Hello student, welcome back to Humanities Adda247। My name is Anita Sharma और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to make notes in history. काफी सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछते हैं और उनको कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है कि मैम ये बताइए कि हमें history में notes kaise banaने हैं। बहुत ही शॉर्ट में बता दीजिए और ऐसा बता दीजिए कि जल्दी से हम उसको लर्न कर लें और अपने एग्जाम में फुल स्कोर कर सकते हैं, मतलब बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप इसको लास्ट तक देखिएगा, एंड तक देखिएगा और इसको फॉलो जरूर कीजिएगा। डेफिनेटली आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आओगे, इस चीज की अश्योरिटी है, राइट। तो आपको क्या करना है, how to make notes effect, how to make notes in history effective and simple. ठीक है, बहुत ही इफेक्टिव है ये और सिंपल वे में बताऊंगी कि आपको कैसे notes बनाने हैं। इसके अलावा आपको क्या करना है, इसको जरूर जरूर से एंड तक देखना है, उसको फॉलो करना है, राइट। अब सबसे पहले बॉय, बात करते हैं हम किसकी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में क्या-क्या चीजें आ जाएंगी कि सबसे पहले आपको क्या करना है, एक नोटबुक लेनी है, ठीक है, चाहे वो आपकी स्पाइरल बाइंडिंग वाली नोटबुक हो या फिर कोई रजिस्टर हो, तो सबसे पहले आपको वो लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है कि आपको कभी भी पेपर्स में, इसमें notes मत बनाना, क्योंकि पेपर कैसे होता है कि वो मिसप्लेस हो जाने का उसमें डर रहता है कि कोई पेपर आपने आज बनाया है तो वो मिसप्लेस हो गया, दो दिन बाद आपको नहीं मिला। इसलिए कोशिश करना कि नोटबुक ही बनाओ ताकि आप सारी चीजें या सारे जितने भी notes बनाओ आपके चैप्टर वाइज वो सारे एक ही जगह पर आपको मिल जाए। नेक्स्ट आता है आपका स्टेशनरी। नोट बनाते समय, ठीक है, नोट, notes बनाते टाइम आपको जो जो स्टेशनरी चाहिएगी वो क्यों, कौन कौन सी होगी, आपके पेन्स होंगे, ठीक है, पेन्स भी आप कलर, कलर, कलरफुल ले सकते हैं, ठीक है, तो कलर पेन्स होंगे, मतलब स्केच पेन होंगे और इसके अलावा हाईलाइटर्स ले सकते हैं। तो आपके जो पेन्स की मैं बात कर रही हूँ कि आपका ब्लू हो गया, रेड हो गया, ग्रीन हो गया, ठीक है, ब्लैक हो गया, इस तरह के पेन्स आप ले सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, अपने कलर पेन्स ले सकते हो, मतलब स्केच पेन ले सकते हो या फिर हाईलाइटर ले सकते हो। क्लियर है? अब हम बात करेंगे किसकी, स्टिकी पेपर्स की। अब आप बोलोगे कि मैडम ये किस काम आते हैं, तो ये स्टिकी पेपर्स होते हैं कि जब भी आप अपने notes बनाने जा रहे हो, ठीक है, आपने एक चैप्टर के notes बना लिए, अब जब एक चैप्टर के notes बना लिए आपने तो उसके बाद दूसरा जब चैप्टर स्टार्ट करते हो तो उसके ऊपर ना एक स्टिकी पेपर जो होता है आप उसको स्टिक कर लीजिए, आप उसको, अ, वहां पर चिपका लीजिए ताकि आपको ये पता रहे, और उसके ऊपर ना लिख दीजिए, ठीक है। अब ये जो इस तरीके से आपने पेज के ऊपर एक ये स्टिक, अ, पेपर लगाया है तो यहाँ पर लिख दीजिए चैप्टर 2, चैप्टर 3, जो भी जिस भी चैप्टर के आप बना रहे हो notes. इससे क्या होगा कि आपको कई बार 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 ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कई बार बहुत जल्दी में होते हैं, हमारा जो है वो, अ, थोड़ी देर बाद जो है वो चैप्टर स्टार्ट होने वाला है या फिर हम एग्जाम देने जा रहे हैं, तो फटाफट से आपको क्या करना है, मुझे जो है वो सेकंड, अ, चैप्टर में ज़्यादा थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं इसके notes देख लेता हूँ। तो आप क्या करोगे, स्टिकी पेपर से आपको बाहर ही दिखाई दे जाएगा, विजिबल हो जाएगा कि आप उसको किस तरह से, अ, जल्दी से क्विकली ओपन करते हो और उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हो, राइट। अब इसके बाद क्या आएगा, अ, उसके बाद प्रॉपर सिटिंग प्लेस। आपको क्या करना है, एक प्रॉपर सिटिंग प्लेस बनाना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने आज इधर बैठकर अपने notes बना लिए तो सारा अपना जो भी सामान था आपने वहीं पर रख दिया, उसके बाद कल वहाँ पर आपको जगह नहीं मिली या कुछ और काम हो रहा है वहाँ पर तो आप कहीं दूसरी जगह बैठ गए। तो आपको अपना टाइम भी बचाना है कि बार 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 आपकी सिटिंग जो प्लेस है वो चेंज ना करना पड़े। इसलिए कोशिश करना कि जहाँ पर आप अपने notes बनाओ ना, एक प्रॉपर सिटिंग अरेंजमेंट कर लो, वहाँ पर प्रॉपर सिटिंग प्लेस बना लीजिए, ताकि आपका स्टडी मटीरियल, ताकि आपके notes बनाने, आपकी बुक्स वगैरह है वो वहीं पर एक प्रॉपर तरीके से वहीं पर आपको मिल जाए, इधर उधर ढूँढने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सबसे पहले अपने दिमाग में ये सारी चीजें बिठा लेनी है और तब जाकर हम notes बनाना स्टार्ट करेंगे। अब जो बात आती है किसकी कि हमें बेस्ट टाइम क्या होता है नोट बनाने का, तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि स, कि इसका जो टाइम होता है, देखो वैसे तो कोई टाइम नहीं होता, लेकिन आपका जो the best time है जहाँ पर आप notes बनाना आपने स्टार्ट करेंगे, तो सबसे पहला पॉइंट इसमें जो सबसे मेन है वो है ड्यूरिंग द क्लास. चाहे आप ऑनलाइन क्लास ले रहे हो, चाहे आप ऑफलाइन क्लास ले रहे हो, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे जैसे टीचर्स आपको पढ़ा रही हैं, ऑफलाइन क्लास में आप स्कूल जाते हैं, क्लासरूम में बैठे हैं, टीचर आपको लेक्चर दे रही है, कन्वे कर रही है, मतलब आपको चैप्टर को आपको क्लियर कर रही है, कंसेप्ट क्लियर कर रही है, तो मैडम के पढ़ाने के साथ साथ, टीचर के पढ़ाने के साथ साथ बुक आपकी ओपन रहेगी, तो आप जैसे जैसे मैडम बोलती रहती हैं वैसे वैसे उसको अंडरलाइन कर लीजिए। हर टीचर आपको ये बताता रहता है, चाहे वो ऑफलाइन है चाहे वो ऑनलाइन है, कि बच्चे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क करना। मुझे लगता है कि सारे टीचर्स बताते होंगे, यहाँ से वन मार्क का क्वेश्चन आएगा, यहाँ से थ्री मार्क का क्वेश्चन आएँगे, यहाँ से आपके एट मार्क का या फाइव मार्क का क्वेश्चन आएँगे। हर टीचर बताता है, तो उसको क्या करना है, आपको अंडरलाइन कर लेना है उसको, या फिर आपके पास हाईलाइटर होगा उसको हाईलाइट कर लेना है। दूसरी बात, ठीक है, तो ये हो गया आपका ड्यूरिंग द ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेस। ठीक, जब भी आप ले रहे हो, ठीक है, यूट्यूब पे ले रहे हो, तो आप देख सकते हैं कि जैसे मैं भी पढ़ाती हूँ तो मैं भी ये बताती हूँ कि मुझे जो है ये आपका चैप्टर में से ये वाले क्वेश्चन जो है वो वन मार्कर के आने हैं, ये थ्री मार्कर्स के आने हैं, ये आपके लेंथी क्वेश्चंस में आने हैं। तो उसको ज़रूर देखिएगा कि मैडम टीचर जो है वो कहाँ पर आपको बता रही है कि कौन सा टॉपिक है, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन, कितने मार्क्स से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसको जरूर से हाईलाइट कीजिएगा, राइट। अभी आपको नहीं बनाने, notes नहीं बना रहे, अभी मैं क्या बता रही हूँ, अभी ड्यूरिंग द सेशंस बता रही हूँ, ड्यूरिंग द क्लासेस बता रही हूँ। तो जब भी आप बनाना शुरू करो, वो तो हम बाद में बनाएँगे, किस तरह का फॉर्मेट मैं आपको बताऊँगी, तो अभी ये क्लास के दौरान ये एक्टिविटी करनी है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है आपका हाईलाइट और द अंडरलाइन इन बुक, ठीक है। बुक आपके पास खुली है, तो मैडम के पढ़ाने के साथ साथ में कहाँ कहाँ पर मैडम ने इंपॉर्टेंट बताए हैं, बस उसको हाईलाइट करना है, ठीक है, बुक के अंदर ही। उसके बाद अंडरस्टैंड, अगर आपके पास टाइम है और बहुत जल्दी आप लिख लिख सकते हो तो आप साथ साथ में कहीं पर रजिस्टर होगा तो उसको भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, या कई बार ऐसा होता है कि साथ में फ्रेंड्स बैठे होते हैं तो वो बोलते हैं कि बाद में बुला लेना, कुछ ऐसा कर लेना, तो तब तब भी आप ये, आपके पास दोनों ऑप्शन मैंने बता दिए हैं, जल्दी लिख सकते हो तो उसी टाइम बना लीजिए, अदरवाइज तो फिर घर आके अपना शांति से जब भी आप फ्री होते हो, पढ़ने बैठते हो तो उसके notes बना लीजिए। अब क्या होता है, अंडरस्टैंड द कंसेप्ट क्लियरली, ठीक है, केयरफुली। तो जब भी टीचर आपको एक्सप्लेन कर रही है, कोई भी टॉपिक पढ़ा रही है, तो उसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है कि कहाँ पर मैम ने क्या चीज़ें पढ़ाई है या टीचर ने क्या चीज़ें एक्सप्लेन की है, कहाँ पर इंपॉर्टेंट बताया और कहाँ पर क्या चीज़ें उन्होंने डिस्क्राइब करी है। तो ईजिली उसको जो है केयरफुली आपको अंडरस्टैंड करना है। Always write the topic and the sub topic, ठीक है, बिफोर मेकिंग द notes, ठीक है, विद कलर पेन। तो जब भी आप notes बनाओगे तो उसमें क्या करोगे, सबसे पहले अपना टॉपिक लिखोगे, ठीक है, ये आपका पेज इस तरह से होगा। उसके बाद में टॉपिक लिखने के बाद में आप उसके सब टॉपिक्स लिखेंगे, ठीक है। सब टॉपिक्स में क्या आ गया, फॉर एग्जाम्पल आपको मैंने दिया कि 1857 का रिवोल्ट करना है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर अपना टॉपिक डाल दिया 1857, ठीक है, रिवोल्ट। तो यहाँ पर मैंने मेन टॉपिक लिख दिया। अब इसके मेन टॉपिक्स में कौन से, जैसे अवध में हुआ था, ठीक है, अवध में, झांसी में, या फिर क्या, तो इसमें क्या करोगे, इसमें सब टॉपिक्स यानी कि इसके कॉजेज क्या है, तो इसमें बुलेट्स में आप लिख लो, लिख लोगे क्या, इसके कॉजेज क्या थे, राइट, इसके कॉजेज क्या थे, फिर इसमें जो है ये फेल क्यों हुआ, राइट, कहाँ कहाँ पर ये स्टार्ट हुआ, तो इसके सब टॉपिक्स आप लगा लोगे, ठीक है। तो इस तरीके से बुलेट फॉर्म में या न्यूमेरिकल फॉर्म में आप इसमें इस तरह से टॉपिक और सब टॉपिक्स के notes बनाते जाएंगे। क्लियर है। उसके बाद जब आपका एक कॉजेज वाला टॉपिक क्लियर हो गया, ठीक है, उसके बाद बताने हैं कि आपके इसके फेल होने के रीजन क्या थे। तो फेल होने के भी काफी सारे रीजन थे, तो यहां पर दूसरा, दूसरा जो ये जो हेडिंग है उसके क्या बना लोगे कि वाई it is failed, ठीक है, तो वाई it is failed, तो फेल्ड में क्वेश्चन मार्क लगा लोगे कि क्यों हुआ ये, क्यों फेल हुआ, इतना बड़ा जो रिवोल्ट हुआ ये क्यों फेल हो गया, क्यों असफल हो गया। फिर उसके बाद में सब टॉपिक्स ये बुलेट्स की फॉर्म में करना है और उसके रीजंस लिख देने हैं, ठीक है। बहुत ही शॉर्ट में लिखना है, वो मैं बताऊंगी अभी आपको कैसे बनाना है, ठीक है। तो इसको क्या करना है कि आपने टॉपिक को किसी अदर पेन से लिखा या फिर पेन से लिख करके उसको हाईलाइट कर दिया। हमेशा टॉपिक को जब भी आप मेंशन करते हो या लिखते हो उसको बोल्ड लेटर में लिखना है, उसको ऐसा हाईलाइट करना है कि आपको एकदम से देखते ही उस पर नजर पड़ जाए और आप उसको इजीली पढ़ सको। उसके बाद जो आपने ये सब टॉपिक किया है तो सब टॉपिक को एक कलर से करना है, ठीक है ना। तो आपने क्या किया, मान लीजिए इसको आपने येलो कर दिया, ग्रीन कर दिया, व्हाटएवर जो भी, जो भी कलर आपको पसंद है उसको कर दिया। उसके बाद जब इसके टॉपिक्स लिखोगे, सब टॉपिक्स लिखोगे, तो उसको अलग पेन से कीजिए। इससे क्या होगा, वो कैटेगराइजेशन हो जाएगी, उसमें वो कैटेगराइज हो जाएगा, ये टॉपिक है उसका और ये सब टॉपिक है, ठीक है। तो विद कलर पेन। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है कि how to make, ठीक है, अब फॉर्मेट में बता रही हूँ कि किस तरह से आपको अपने notes बनाने हैं, राइट। अब मान लीजिए एग्जाम्पल देती हूं मैं, ठीक है। अभी मैंने बताया कि सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर अपना टॉपिक लिखना है, टॉपिक लिख दिया आपने, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट डेट्स, जितनी भी ड्यूरिंग the session मैंने क्या बताया कि क्लास के दौरान जितना भी मैम ने बताया कि ये, ये, जो है आपको ये इस डेट पर ये इवेंट हुआ था, तो आपने उसको जो अंडरलाइन किया है ना, वो सारी डेट्स और वो सारी इवेंट जो है वो आपको यहाँ पर लिख लेनी है, ठीक है। अब जैसे बोला कि रिवोल्ट कब हुआ था, तो आपने क्या कर लिया 1857, ठीक है। अभी रिवोल्ट जो था वो कब हुआ था, ये हुआ था 1857 को, ठीक है। उसके बाद जैसे जो है वो जो सेपॉय म्यूटिनी थी वो कहाँ से स्टार्ट हुई थी, राइट, कहाँ से स्टार्ट हुई थी और कब स्टार्ट हुई थी। अब आपने क्या किया, इंपॉर्टेंट डेट्स लिख ली, तो ये कब और कहाँ से हुई, तो डेट में आपने क्या कर लिया, डेट में कर लिया इलेवेंथ मई, इलेवेंथ मई 1857, ठीक है। और कहाँ से स्टार्ट हुई थी ये, ये आपके आ, कौन सी जगह थी आपकी, बैरकपुर से तो खैर मंगल पांडे थे, लेकिन ये कहाँ से होती है, आपकी मेरठ से होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिख लोगे आप, इसमें मेरठ लिख लोगे, राइट। तो इस तरीके से आपको क्या बनाना है, आ, notes बनाते चले जाना है इंपॉर्टेंट डेट्स और इवेंट्स के, ठीक है। तो जहां जहां पर आपने अंडरलाइन किया बस उसको बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही क्रिस्प में आपके अपने notes बनाने हैं, ठीक है, अपनी खुद की हैंडराइटिंग में। उसके बाद डेफिनेशंस, डेफिनेशन जो है वो बहुत ही स्मॉल होनी चाहिए, इतनी कितनी बड़ी बड़ी होनी चाहिए, मतलब इतनी बड़ी बड़ी आपने लिख ली है जिसको लर्न करने में भी आपको डिफिकल्टी हो रही है, तो आपको क्या करना है, डेफिनेशन को बहुत ही क्रिस्प में लिखना है। जो भी आपकी डेफिनेशन उसमें दी होती है बॉक्सेस वगैरह में, जैसे did you, जैसे फैक्ट्स दिए होते हैं, राइट, did you know करके दिए होते हैं, तो वो जो भी फैक्ट्स होते हैं, डेफिनेशंस होती हैं, उसको बहुत ही छोटे उसमें लिखना है, जितना छोटा हो सके तो इसको डेफिनेशंस को लिखना है। लेकिन एक चीज का हमेशा ध्यान रखना है, वो क्या कि आपको डिटो हूबहू जो है एज it is आपको कॉपी करके अपनी कॉपी में नहीं लिखना है, अपनी नोटबुक में नहीं लिखना है। अब ये 1857 के रिवोल्ट में काफी सारे कॉजेज हैं। अब आप लाइन बाय लाइन तो उसको वर्ड टू वर्ड तो नहीं लिखोगे ना, कुछ ना कुछ तो उसका एक समराइजेशन निकाल करके उसमें छोटा कुछ भी ऐड करके कि इस डेट को इलेवेंथ मई 1857 को मेरठ से ये म्यूटिनी स्टार्ट होती है, म्यूटिनी सेपा म्यूटिनी स्टार्ट होती है। तो आपने क्या किया, डेट्स लिखी और उसका इवेंट लिख दिया, फिर उसके बाद दूसरी डेट आई, फिर उसके बाद उसके आगे इवेंट लिख दिया। इस तरीके से आप क्या करोगे, history में डेट्स और इवेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए जरूर कोशिश करना कि पहले डेट और उसके साथ में ही डैश लगा करके उसका इवेंट लिख दोगे। तो जब भी आपका एग्जाम होगा आपको डेट जगह जगह पर लर्न करने की जरूरत नहीं होगी, सारी डेट आपको एक ही चैप्टर की एक ही जगह पर मिल जाएगी। उसके बाद क्या है कि आपके बॉक्सेस में जो कंटेंट दिए होते हैं ना, जो कीवर्ड्स दिए होते हैं, आपको उनको जरूर जरूर से फॉलो करना है, जरूर जरूर से देखना है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। अब जो है वो पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो गया कि सीबीएसई में जो बैक एक्सरसाइज है वहीं से क्वेश्चन पहले दे देते हैं, ये बहुत पुराना पैटर्न हो चुका है। अभी क्या होता है, ब्लू बॉक्सेस में जो वो कंटेंट दिया होता है उसको जरूर जरूर से पढ़िएगा और उसको नोट डाउन भी कीजिएगा कि इसमें क्या ऐसा लिखा हुआ है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट माना जाता है, तो आप उसके भी notes बनाइएगा। अब क्या होता है कि चैप्टर में जितने भी डायग्राम्स आए हैं, ठीक है, कोई भी आपका डायग्राम आया है, डायग्राम तो वैसे history में नहीं आते हैं, बट फिर भी अगर आप ज्योग्राफी के बना रहे हो, अगर आप मैथ्स के बना रहे हो, व्हाटएवर जो भी है, राइट, तो उसमें जो भी डायग्राम आया है तो आप उसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो वो भी कोशिश करना कि वो उसको भी फॉर्म में बना लो, वैसे history में डायग्राम्स होते नहीं है, बट फिर भी ये एक एक्स्ट्रा है, राइट। उसके अलावा हम क्या करेंगे, जो चीज़ आपको नहीं करनी है, जो चीज़ आपको नहीं करनी है, मतलब पहले हम करेंगे कि क्या माइंड मैप बताती हूँ आपको कि आपको माइंड मैप कैसे बनाना है। यानी कि इनके अलावा जो भी बातें मैंने बताई है इनके अलावा आपको एक माइंड मैप बनाना है, वो भी बहुत ही छोटे आ, से शॉर्ट में, राइट। तो रिवोल्ट ऑफ 1857 का जैसे हमें माइंड मैप बनाना है तो माइंड मैप से क्या होगा कि आपका ये पूरा ये जो है ये टॉपिक है, ठीक है। इस टॉपिक में क्या करना है, 1857 में, अ, 1857, अ, का जो रिवोल्ट है वो अवध में कब स्टार्ट हुआ, इसके पीछे की स्टोरी क्या थी। तो इसमें क्या करना है, अब आपने ये अवध जो है वो क्या कर दिया, आपने हेडिंग डाल दी। अब अवध में ये रिवोल्ट कब स्टार्ट होता है बुलेट्स में आपने लिख दिए, ठीक है। अवध में कौन सा, अ, कौन सा रूलर जो है इसको लीड कर रहा था आपने उसमें बता दिया, ठीक है। फिर अवध को कब कैप्चर किया फिर आपने उसमें बना दिया। तो अब क्या हुआ कि इस अवध के रिगार्डिंग हमने कितनी यहाँ पर बुलेट्स में जो है वो फाइव टू सिक्स पॉइंट हमने लिख लिए, तो अवध पूरा खत्म हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, ऐसे ही हमें झांसी में करना है कि झांसी में, झांसी को कब एक्वायर किया गया, वहां से कौन लीडर लीड कर रहा था, उसके साथ में क्या हुआ था, जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स आई हैं, इवेंट्स आई हैं, वो इस तरह से बुलेट के फॉर्म में आप लिख लोगे। इसी तरह से कानपुर में लिख लोगे, इसी तरह से लखनऊ में लिख लोगे, ठीक है। अब ये क्या हो गया, आपका एक माइंड मैप हो गया, मतलब कि छोटे से में आपने इतना सारे टॉपिक को, इतने सारे कंसेप्ट को क्लियर कर लिया जो कि इंपॉर्टेंट है। पूरा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि जो चीजें मेन थी, इंपॉर्टेंट थी, वो आपने यहाँ पर लिख ली, that's it, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो चीजें आपको नहीं करनी है। अच्छा, इस माइंड मैप के अलावा जब आप माइंड मैप अपनी नोटबुक में बना रहे हो, जहां पर आप notes बना रहे हैं, तो आप क्या करोगे, साथ साथ में आप क्वेश्चंस भी लिखते रहना। क्वेश्चन को लिखने का फायदा मैं आपको ये बता रही हूँ कि आपको ये पता चल जाएगा कि प्रीवियस ईयर में कितने क्वेश्चन जो है एक चैप्टर से आ रहे हैं। इस चैप्टर से बार बार एक ही क्वेश्चन को बार बार जो है इस क्वेश्चन को पूछा जा रहा है, तो आप उस क्वेश्चन को अपनी नोटबुक जहां पर notes बना रहे हैं आप वहां पर लिख ले रहे, चाहे वो आपका वन मार्कर है, थ्री मार्कर है या फिर लेंथी क्वेश्चंस है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसमें वन मार्कर, इसमें थ्री मार्कर, इसमें फाइव मार्कर, या इससे कोई मैप क्वेश्चन भी आ रहा है एक पर्टिकुलर चैप्टर से, उसको नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में। क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब चलते हैं हम आगे कि आपको कौन सी चीजें इसमें से नहीं करनी है। Don't do this, right. क्या चीजें नहीं करनी है आपको, कभी भी अपने notes जो है वो लेंदी नहीं बनाने हैं, बड़े-बड़े notes नहीं बनाने हैं। बच्चों को पता ही नहीं होता, स्टूडेंट्स को, कि उनको notes kaise banaye हैं। हमेशा notes ऐसे बनाओ कि बस आपको समझ में आए कि आपने जो लिखा है, क्योंकि अंडरस्टैंड करके आपको ही जाना है और आपको ही अपने एग्जाम में लिखना है। तो आपको बड़े-बड़े notes नहीं बनाने हैं। जैसे मैंने अभी क्या कहा कि झांसी में कौन लीड कर रहा था, उसके पीछे क्या स्टोरी थी, वो स्टोरी नहीं लिखनी है आपने अपने notes में। आपने क्या करना है कि झांसी से, अ, लक्ष्मीबाई लीड कर रही थी, इस तरह से झांसी को कैप्चर किया गया, ठीक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स और इवेंट्स आए हैं बस आपको उन्हीं को ही notes में लिखना है, ठीक है। उसके बाद never use the same pen. जब भी आप notes बना रहे हो तो सेम पेन यूज मत करो। इससे क्या होगा कि आपका फोकस जो है वो पर्टिकुलर एक टॉपिक पर रहने के बजाय आप उसमें ढूंढते रह जाओ कि मैंने वो कहाँ लिखा था। इसलिए कोशिश करना कि आप कलर पेन्स को यूज करो, ठीक है, या फिर हाईलाइट को यूज कर लो, हाईलाइटर यूज कर लो। Don't use the different pages.
आप अगर पेज में बना रहे हैं, ठीक है, आपने आज अगर उसको व्हाइट ले लिया, फिर आपने ग्रीन ले लिया, येलो ले लिया, ये बाद में उसको जब आप स्पाइरल बॉन्डिंग बाइंडिंग कराओगे तो वो ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को आपको यूज़ नहीं करना है। कोशिश करो कि रजिस्टर में या फिर आपकी स्पाइरल बाइंडेड जो नोटबुक होती है आप उसी में बनाओ रादर देन पेज के। नेक्स्ट आता है कि आपका, आपका अंडरस्टैंडेबल हैंड राइटिंग होनी चाहिए। गंदी बंदी राइटिंग मत करना, ठीक है। आपको क्या करना है, हैंड राइटिंग चाहे, मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सभी बच्चों की बहुत सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग होती है, ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग होती है, किसी किसी की नॉर्मल भी होती है, लेकिन आपको समझना है ना तो कम से कम ऐसे notes बनाइए कि आपकी हैंड राइटिंग आपको ही समझ में आ जाए, ठीक है ना। बाकी हमें दुनिया को नहीं समझाना, हमें अपने, अ, बाकियों को नहीं समझा, अपने फ्रेंड्स को, सिर्फ मुझे समझ में आ जाए ताकि मैं समझ करके दूसरों को बता सकूँ। तो हैंड राइटिंग कैसी होनी चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है आपका कंटिन्यूस राइटिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है, बीच में गैप देना चाहिए। आपने एक टॉपिक के notes बना लिए, उसके बाद एक लाइन का स्पेस उसमें छोड़ दीजिए, उसके बाद दूसरा टॉपिक स्टार्ट कीजिए। कंटिन्यूसली आप राइटिंग करते जाएँगे तो उसमें थोड़ी सी खिचड़ी बनने का डर रहता है, तो आपको खिचड़ी नहीं बनानी है। आपको क्या करना है, बहुत सुंदर सी हैंड राइटिंग में और उसमें स्पेस दे करके टॉपिक जैसे ही खत्म हो जाता है फिर उसके बाद दूसरा टॉपिक करने से पहले आप उसमें थोड़ा सा स्पेस डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, वो सुंदर भी लगेगा, आपको देखने में भी अच्छा लगेगा, और जब आप उसको ओपन करके जब लर्न करोगे तो लर्न करने में भी आपको मज़ा आएगा, थोड़ा सा आप उस पर फोकस कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें, अ, जो है वो फॉलो करनी है, ठीक है। अब इसके अलावा क्या करना है, इसके अलावा आपको ढेर सारा थैंक यू, ठीक है, अ, वीडियो को देखने के लिए, और कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा, ठीक है, कि आपको सेशन कैसा लगा और ये वीडियो आपके लिए कितनी ज़्यादा हेल्पफुल, हेल्पफुल रही, और साथ-साथ में किस तरह की आप वीडियो, अ, दे-, लेना चाहते हैं, मतलब किस तरह की वीडियो आप, अ, जो है कंफ्यूजिंग में या फिर कौन सी तरह के डाउट होते हैं जिससे आप की कोई भी कंसेप्ट जो है वो क्लियर नहीं हो पाता है, note making का है या फिर स्कोर कै-, कै-, कैसे करना है, अच्छे स्कोर करना है, तो जो भी आपके जो भी डाउट्स है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं, उस पर एक वीडियो बना दी जाएगी ताकि आपके सारे कंसेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाए। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.